हेलो और नमस्कार दोस्तो टेक्निकल अविश्यक बाभू चैनल में आपका स्वागत है और काईच आज की जो वीडियो है वो इलावाद इंविश्यटी के सभी स्टुडेंट के लिए बहुत यहाद है इंपोर्टेंट वीडियो है क्योंकि आज की इस वीडियो के माध्यम से हम अंडर गेज़िट पोश्ट गेज़िट के जितने भी इलावाद इंविश्यटी के स्टुडेंट्स हैं जो के भी फिलाल में 2018-2019 के एक्जाम्स में फेल हुए है जस्ट अभी जो इनिस चल लगए है और 2018-2019 के एक्जाम्स में फेल हुए है जस्ट दो दिन पहले करते हैं बहुत अंसानी के साथ में अगर आप एक से दो सब्सक्सरी यह पहले हैं तो थे आप पास हो सकते हैं तो गयाज कर आँज Gemini पढ़ रहे रहे हैं तो प्लीज अपर अपको इलावा दी इंविश्यटियाकि का हर एक अपडेट चोटे से चोटे और बड़े से रहेगा तो चलिए गाइज आगे बढ़ते हैं और आपको पास होने की टिप्स और ट्रिक्स बताते हैं जिसकी वैसे आप 100% शुर्टी से पास हो सकते हैं इलावाद इनिविश्यटी के द्वारा पाने का तो जायीज सबसे पहले में आपको पताना चाहूंगा कि बिलकुल लीगल मेथटड अज已经की सपोर्ट में हैं तब ही वीडियो को कंपीट देखें और सबसे पहला मेरा topic यह है कि अगर आप लोग एक exam में fail हैं तब आप pass हो सकते हैं एक exam में fail होने के साथ में आप किस तरीगे से pass हो सकते हैं आपको बताना जरूरी है देखें एक exam में हैं अगर अगर आप ऐसे आंगी जोत अगर आप किस तरी है तो एक ह långफ का फॉर्म वर्सक्ते हैं एक एक में आप सो लगा सकते हैं और दूसरे एक्जाम में आप री एक्जाम डाल सकते हैं आप बडी değer ढूक्व चार नमबर से फिलें और एक ऐसे ओद है तो जिस एक्जाम में आप चार नमर से चारं फिलें उसमें ऑप ग्रेस का अपली कर सु to डाता है गेस् होते हैं घरेस आपको अठट से पहले पहले मिल जाती है अगर आठ नबर तक अपको फेले हैं था ठीक है बिशेंप पास फासक भलता तो अगर आप चार यापांच नंबर से थे तो आप ग्रेस अगर आप दूसरे एक्जाम में 10 नमबर से फेल हैं, तो उसमें आप री एक्जाम डाल सकते हैं, ठीक है? दो एक्जाम में यह ची क्लियर होई एक एक्जाम में भी वहने क्लियर कर दिया अब बात आती है तीन एक्जाम बालों की देखिए तीन एक्जाम में अगर आप फेल हैं तब आप कैसे पास होंगे फिर भी बहुत अच्छा आपके लिए ठीक्स है बहुत एची टॉपिक्स है एक था मैं तो उपन्पर से कम आप सकते हैं थो इसमें tuz आप लोग में तो उसमें लगा सकते हैं अपनी lsams का हिसा आPad नबर के अपनी एक्जाम की application आपर सकते हैं मतलब तीसरी बात आती है तीसरी अगरा एक्जाम में आप तो उसमें आप स्कूर्टनी का यानि कॉपी रीचेक का लगा सकते हैं एप्लिकेशन और कॉपी रीचेक का फॉर्म बर सकते हैं जो कि ऑनलाइन भड़ा जाता है क्या हुगा कि आपकी कॉपी चेक होगी आपके मार्स इंक्रीज हो जाते हैं उससे और आप पास होने की उम्मी तो इसलिए मैंने आपको बताना ज़रूरी समझा अगर आप लोग इलावात इनुश्यटी से हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राब कर लें अगर कोई भी कोई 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 कुश्चन है आपको फॉर्म किस तरीके से बनना है रीचेक का एप्लीकेशन फॉर्म किस तरीके से ब मिलती रहेंगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राब करने अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो क्योंकि यहां पर आपके लिए इलावात इनुश्यटी का हर एक अपडेट मिलता रहेगा जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा हैलफुल हो सके तो थैंकि सो मतरस्तों मिलते हैं अपके लिए बाब है